हेलो अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा टॉपिक है वो रिलेट कर रहा है एक्सरसाइज 4.3 से, और आज हम जिस क्वेश्चन की बात करने वाले हैं वो है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 में दिया हुआ है हमारे पास if S is equal to N upon two curly bracket two A plus round bracket N minus one D curly bracket close, find the value of S when N is equal to 5, A is equal to 2 and D is equal to 3। यानी कि यहाँ पे हमें जो है सिंप्लीफाई करना है एस की वैल्यू को, यानी कि एस की वैल्यू को हमें सिंप्लीफाई करना है या एस की हमें जो है सिंप्लीफिकेशन करनी है, और हमें एन, ए और डी की वैल्यू गिवन है। तो सिंप्लीफाई करना शुरू करते हैं हम। सॉल्यूशन में सबसे पहले जिस चीज़ को हमें सिंप्लीफाई करना है एस की वैल्यू वो पूरी उतार देंगे हम, N over two, two A plus N minus one D. अब यहाँ पे जो जो हमारे पास वैल्यू गिवन है हम वो लिखेंगे। एन की वैल्यू जैसे कि 5 दी हुई है तो हम यहाँ लिखेंगे फाइव अपॉन टू, उसके बाद 2 कांस्टेंट है वो एज it is आ जाएगा। ए की जगह क्या आएगा हमारे पास 2 प्लस एन की जगह हमारे पास आएगा 5 माइनस 1 और डी की जगह आ जाएगा हमारे पास 3। उसके बाद फाइव अपॉन टू आपके पास एज इट इज़ आएगा, टू टू ज़ा फोर प्लस फाइव में से 1 माइनस करेंगे तो ये हमारे पास हो जाएगा 4 और 3। उसके बाद जो है आपके पास, अ, 4 3 से मल्टीप्लाई होगा, फाइव अपॉन टू आपके पास एज इट इज़ आएगा, 4 एज इट इज़ आएगा और प्लस फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फाइव अपॉन टू, अ, फोर में जब हम 12 प्लस करेंगे तो ये हमारे पास आंसर आ जाएगा 16। उसके बाद 2 और 16 ये कैंसिलेशन हो जाएगी आपके पास, टू वन ज़ा टू, टू एट ज़ा सिक्सटीन, और अब आपके पास बच जाएगा फाइव इंटू एट। फाइव को 8 से मल्टीप्लाई करेंगे आंसर आ जाएगा हमारे पास 40, जो कि हमारे पास आंसर है किसका, एस का। Thank you.